दिल्ली में आज independence day को लेकर फुल ड्रेस Rehersal चल रहा है, जिसको लेकर कई रास्तों को बंद किया गया है और रूट डायवर्जन किया गया है। पूरा लाल किला परिसर इस वक्त छावनी में तब्दील है। चप्पे चप्पे पर सुरक्षा बलों की नजर है। लाल किला और आसपास के इलाकों में दस हजार सुरक्षा कर्मियों की तैनाती की गई है। प्रधानमंत्री के रूट से लेकर लाल किले के आसपास कई किलोमीटर के दायरे में सुरक्षा कर्मी और खुफिया एजेंसियों की पैनी नजर है। पूरी दिल्ली में सुरक्षा के बंदोबस्त कड़े किए गए हैं ताकि किसी भी तरीके से 15 अगस्त की तैयारियों में कोई खलल ना आए। जश्न आजादी के मौके पर भारतीय बॉर्डर को और ज्यादा मजबूत किया गया है। लॉन्ग रेंज मिसाइल अटैक से लैस इजरायली drone को चीन पाक बॉर्डर पर भी तैनात किया गया है। एक साथ दोनों सीमाओं की निगरानी में समक्ष ये drone छत्तीस छत्तीस घंटे तक लगातार उड़ान भर सकता है। देश के नॉर्दर्न सेक्टर के फॉरवर्ड एयरबेस पर advanced Heron mark two drone की तैनाती की गई है। ये drone लॉन्ग रेंज मिसाइलों से दुश्मन पर हमला करने में सक्षम है। इसके अलावा एक ही उड़ान में चीन पाकिस्तान दोनों सीमाओं की निगरानी भी कर सकता है। बॉर्डर पर तैनात Heron mark two drone long range missile attack की ताकत रखता है। 277 किलोमीटर प्रति घंटे की इसकी स्पीड है। पैंतीस हजार फीट ऊंचाई तक उड़ान भर सकता है। एक बार में 36 घंटे तक उड़ान भरने की ताकत रखता है, जिसे चीन और पाकिस्तान दोनों बॉर्डर पर निगरानी के लिए तैनात किया गया है। आधुनिक सैटेलाइट कम्युनिकेशन से लैस ये drone लेजर लाइट के जरिए टारगेट को भेज सकता है और फाइटर एयरक्राफ्ट को भी निशाना बना सकता है। माइनस टेम्परेचर में भी ये पूरी तरह से वर्क करने में सक्षम है और जरूरत के हिसाब से हथियार ऐड भी इसमें किए जा सकते हैं। आजादी के इस उत्सव में प्रधानमंत्री मोदी भी शामिल हो गए हैं। थोड़ी देर पहले pmmodi ने अपने सोशल मीडिया पर डीपी चेंज कर दिया है और देश के राष्ट्रध्वज की तस्वीर लगाई है। प्रधानमंत्री मोदी की अपील पर देश भर में मेरी माटी मेरा देश कैंपेन चलाया जा रहा है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।